हाय गाइस, आप सब कैसे हो? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। सो गाइस चलिए शुरू करते हैं आज का ब्लॉग। तो देखिए गाइस, आज मैं बना रही हूँ मसूर की दाल, जो मतलब chicken, अंडा, capsicum, टमाटर, हर चीज़ डाल के मैंने बनाया है। बहुत ही टेस्टी टेस्टी, मतलब एक बार खाएंगे ना तो उंगलियां चाटते रह जाएंगे, इतना टेस्टी बनता है ये दाल। तो देखिए गाइस, यहाँ पे मैंने दाल ले लिया है, chicken, टमाटर, capsicum और ये प्याज, अनियन, और यहाँ पे हरी मिर्च है, थोड़ा सा वो लहसुन है। और देखिए दाल को अच्छी तरीके से दो तीन बार धो लिया है और धो के ना प्रेशर cooker में मैंने डाल लिया है। इसको थोड़ा सा बॉईल कर लेंगे, क्योंकि ना जल्दी जल्दी होता है टाइम, तो दाल को ना पहले बॉईल कर लेंगे ना, जल्दी जल्दी दाल बन जाता है, जैसे फटाफट। तो हर किसी के पास तो ज़्यादा टाइम नहीं रहता, तो थोड़ा सा बॉईल करने के बाद पकाएंगे ना, वो भी फटाफट से बन भी जाता है और टेस्टी भी बनता है। तो देखिए गाइस, दाल बन चुका है। और अभी देखिए मैं दाल का जो मतलब ये जितना भी सब्जी है इसको अभी भून के फिर पकाएंगे दाल। तो देखिए यहाँ पे देखिए प्याज को काट लिया है, टमाटर, capsicum, अंडा भी एक मतलब तोड़ लिया है और यहाँ पे chicken का भी छोटा छोटा पीसेस कर लिया है। और अंडा मैंने पहले देख लिया है, इस टाइम पे गर्मी के टाइम पे अंडा ख़राब होता है ना, तो तेल के ऊपर ऐसे अंडा फोड़ते हैं तो तेल भी खत मतलब बर्बाद हो जाता है और अंडा तो ख़राब होता है, फिर कढ़ाई भी गंदा हो जाता है। तो पहले तोड़ के ना अंडे को मैंने देख लिया कि अंडा सही है या नहीं। तो देखिए अंडे का एक भुजिया बना लेंगे थोड़ा सा। और गाइस अगर मेरा ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और बहुत सारा प्यार दीजिए। तो देखिए गाइस अंडे का एक भुजिया टाइप का कर लिया है और ये वाला अंडा जब दाल में डालते हैं ना बहुत ही टेस्टी बनता है। तो देखिए अंडा मैंने उठा लिया है कढ़ाई से और कढ़ाई में मैंने डाला है थोड़ा सा तेल और और थोड़ा सा तेल डाल दिया है। और देखिए इसमें मैं डालूँगी सूखा मिर्च। तो गाइस ऐसे दाल बनाने के बाद ना जैसे और कुछ नहीं चाहिए, कोई चीज़ ज़रूरत नहीं है, जैसे कोई सब्जी कोई कुछ जैसे। और बोनलेस chicken घर में रहता है ना तो कोई ज़्यादा कोई बोनलेस chicken नहीं पसंद करता, तो वो बोनलेस chicken ना रह जाता है, तो उससे ना ऐसे दाल बनाएंगे ना सब लोग उंगली चाट चाट के खाएगा। तो देखिए गाइस मैं जो प्याज को मैंने काट लिया था वो पहले प्याज डाल दिया है, तो प्याज को थोड़ी देर फ्राई कर लेंगे। तो गाइस और अभी डाल रहे हैं लहसुन, तो लहसुन को ना थोड़ा सा घिस लिया है, तो ये तो ऐसे करके लहसुन दिया है। आप लोग छोटा छोटा काट के भी लहसुन दे सकते हो, लहसुन पीसा नहीं है मैंने। और देखिए अभी डाल दिया है chicken, chicken का छोटा छोटा पीसेस कर लिया है। और बड़ा पीसेस अच्छा नहीं लगता, जैसे छोटा छोटा पीसेस करके देंगे ना तो हर जैसे दाल खाएंगे ना तो उसमें बहुत सारा chicken का पीसेस पड़ता है मुँह में या कुछ तो बहुत अच्छा लगता है, बहुत सही लगता है। तो देखिए गाइस chicken को थोड़ा सा मैंने फ्राई कर लिया है और देखिए अभी मैं डालूँगी ना इसके ऊपर capsicum और ये capsicum डालने के बाद गाइस ज़बरदस्त बन जाता है ये दाल। तो जैसे मसूर दाल तो आप लोग खाए होंगे, लेकिन ऐसे अगर बना के खाएँगे ना तो मैं बोल रही हूँ कि इतना इतना अच्छा लगता है, जैसे रोटी के साथ बहुत अच्छा लगता है और चावल के साथ भी जम जाता है जैसे। तो गाइस देखिए capsicum को भी थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे वही सब कुछ के साथ, chicken विकन के साथ। अभी देखिए गाइस मैं डाल रही हूँ मसाला, तो मैंने डाल दिया है नमक और थोड़ा सा डालूँगी हल्दी पाउडर और डालेंगे ना लाल मिर्च पाउडर। और टमाटर अभी मैंने नहीं डाला, टमाटर ये मसाला डालने के बाद ही मैं टमाटर डालूँगी, क्योंकि टमाटर डालने से थोड़ा सा तो पानी निकल आता है ना, तो इसीलिए पहले मैंने मसाला डाल लिया, तो फिर उसके बाद टमाटर को डालेंगे। तो देखिए गाइस थोड़ा सा अदरक का पेस्ट तो मैंने डाला है, पहले तो लहसुन तो डाला था, इसीलिए थोड़ा सा अदरक का पेस्ट डाल लिया। तो अच्छी तरीके से मसाला देखिए भून लिया और फिर ना ये जो मतलब भूनने के बाद फिर देखिए थोड़ा सा भून लेंगे ना, फिर उसके बाद ही डालेंगे टमाटर। तो देखिए कितना देखने में कितना अच्छा लग रहा है ना, और खाने में ना बहुत टेस्टी है। तो देखिए गाइस टमाटर मैंने डाल लिया है और जो हरी मिर्च मैंने काट के रखा था वो भी ऊपर से मैं डाल दूँगी। और देखिए गाइस इतना टेस्टी टेस्टी बन जाता है ना। तो देखिए अभी ना टमाटर और हरी मिर्च डाल के थोड़ा सा भून लेंगे ये मतलब मसाला जो है, और इसमें ना पूरा पूरा मसाला जैसे दाल के अंदर ये पूरा चीज़ बहुत बहुत टेस्टी लगता है। तो देखिए थोड़ा सा मैंने डाल लिया है पानी और थोड़ा सा पानी डाल के भी भून लेंगे। तो गाइस देखिए अच्छी तरीके से मैं भून लिया और फिर भूनने के बाद ही बन जाएगा। और इसमें ना मैंने जीरा और धनिया पाउडर नहीं दिया, तो थोड़ा सा आप लोग गरम मसाला भी दे सकते हो। तो मैंने गरम मसाला थोड़ा सा पाउडर दिया था, तो देखिए भूनने के टाइम पे तो वो नहीं उठा पाए। तो देखिए यहाँ पे जो दाल है ना वो मैंने डाल लिया है। देखिए कितना मतलब दाल जो है ना पूरा पक चुका है। अभी ना मिक्स करने की बारी है। तो और ये ज़्यादा गलाने की ज़रूरत नहीं, जैसे थोड़ा सा जैसे दो सीटी के बाद ही दाल बन जाता है। cooker में ना दो सीटी लगाएंगे ना दाल बन जाता है। तो देखिए दाल को अच्छी तरीके से सब्जी के साथ ये चीज़ सब कुछ के साथ मिक्स कर लेंगे। और वो जो cooker था ना जिसमें दाल पकाए, तो उसको भी अच्छी तरीके से पानी डाल के ना उसके अंदर भी दाल जैसे लगे हुए रहते तो उसको भी धो के ना वो धो के cooker धो के वो वाला पानी भी डाल के देखिए वो वाला पानी डाल के ऊपर डाल देंगे। तो अच्छी तरीके से ये पानी डाल के दाल को सब्जी के साथ ये सब कुछ के साथ मिक्स कर लेंगे। सो गाइस अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर कमेंट कीजिए मुझे।
और देखिए गाइस, और कितना बढ़िया बना है। और मेरे हस्बैंड को ना इतना पसंद था ये दाल, क्या बताऊँ। ये दाल अगर पकाते ना तो मेरे हस्बैंड को और कुछ नहीं चाहिए, जैसे इस दाल से ही उसका खाना बन जाता है। और ना अभी तो डेथ हो चुका है, अभी जब भी कुछ बनाते हैं ना उस मतलब हस्बैंड की बात याद आते हैं, लेकिन क्या करूँ, जैसे कुछ कुछ लफ्ज़ नहीं होता, क्या बोलूँ। तो देखिए गाइस, अभी थोड़ा सा मैंने पानी डाला था और ये दाल ना थोड़ा सा गाढ़ा गाढ़ा बनता है, पतला पतला नहीं बनेगा। जैसे गाढ़ा गाढ़ा दाल बनता है रोटी और चावल के साथ अच्छा लगता है। और देखिए इसमें मैंने डाल दिया है वो जो अंडा जो भुजिया करके रखे थे। तो देखिए थोड़ा सा उबालने के बाद ही अंडा को डालेंगे और फिर चम्मच थोड़ा सा चला लेंगे। तो गाइस ना ये जो मतलब जो भी डाला है ना, ये जब मुंह में लग पड़ता है ना, बहुत टेस्ट इसका बहुत बेहतरीन लगता है। तो देखिए गाइस, अच्छी तरीके से मैंने इसको थोड़ा सा और उसको उबाल लेंगे, जैसे और पका लेंगे। तो देखिए पक रहा है और गाढ़ा गाढ़ा बन रहा है। और ऐसे तो हम बंगाली लोग ही पतला दाल खाते हैं, लेकिन ये दाल जो है ना थोड़ा सा गाढ़ा बनाना पड़ता है। और ये चावल के साथ तो अच्छा लगता ही है और रोटी के साथ पूरा जम जाता है, इतना अच्छा लगता है। तो गाइस देखिए कितना अच्छा पका है दाल, जैसे कोई घर में कुछ नहीं है, इस दाल से ही काम चल जाता है। तो गाइस आज का वीडियो इतना ही, मिलते हैं फिर अगले ब्लॉग में। बाय बाय गाइस, आप सब अच्छे।